हर काम जो कि हम हमारी डेली लाइफ में करते हैं, भले वो छोटे से छोटा काम क्यों ना हो, उन सभी के पीछे हमारा कोई ना कोई कारण, हमारा कोई ना कोई पर्पस होता है, राइट? फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं पानी भी पी रहा हूँ तो उसके भी, उसके पीछे भी मेरा एक पर्पस है कि नहीं, मेरी प्यास बुझनी चाहिए, इसलिए मैं पानी पीता हूँ, करेक्ट? तो वैसे ही हर एक छोटे से छोटे काम, कामों के पीछे हम जो डेली लाइफ में करते हैं उन सभी के पीछे एक पर्पस होता है। तो वैसे ही ये जो fitness है ना, उसको एडॉप्ट करने से पहले उसके पीछे का इंटेंशन, मीन्स अगर मुझे एक्सरसाइज चालू करनी है तो मैं वो क्यों कर रहा हूँ, मेरा राइट पर्पस क्या होना चाहिए, वो हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये जो fitness है ना, उसके पीछे उसका कारण मीन्स उसका मेन पर्पस अगर आपके दिमाग में प्रॉपर सेट है तो आप बहुत ही मीन्स ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो गलत इंटेंशन से fitness करते हैं, मीन्स एक्सरसाइज करते हैं। आप लोग ऐसा बोलोगे कि अगर अभी मैंने जस्ट बोला कि fitness का पर्पस क्या होना चाहिए, तो आप लोग बोलोगे कि नहीं भाई ऐसा ऐसी क्यों बात कर रहे हो, fitness का पर्पस हर कोई एक्सरसाइज क्यों करता है, फिट रहने के लिए, बॉडी को शेप में लाने के लिए, राइट? मैं आपकी इस बात से कंप्लीटली एग्री करता हूँ, लेकिन कोई लोग ऐसे होते हैं जो कि गलत इंटेंशन से वर्कआउट मीन्स ऐसे fitness को अडॉप्ट करते हैं। तो आपका राइट इंटेंशन, आप क्यों कर रहे हो fitness को अडॉप्ट क्यों कर रहे हो, वो आप, आपको भी अंदर से पता चलना चाहिए। तो आज हम वही डिस्कस करेंगे। और जहाँ तक मेरी बात है, मैंने क्यों एक्सरसाइज करना चालू किया, आ, मैंने क्यों fitness को अडॉप्ट किया, मुझे मोटिवेशन कहाँ से मिला, इंस्पिरेशन कहाँ से मिला, तो वो ये जो टॉपिक है ना, उसके ऊपर मैं अलग से, मैं इस टॉपिक पे अलग से ही वीडियो बनाऊंगा। तो लेकिन मेरा जो प्राइमरी एम जो मेरा है और क्या होना चाहिए आपका भी, वो ये है कि देखो आप एक्सरसाइज करते हो तो आ, ये तो बात है ही कि आपकी बॉडी शेप में आ जाएगी, वो तो उसका बाय प्रोडक्ट ही है, क्योंकि अगर आप एक्सरसाइज करते हो तो उसके साथ वो जो रिजल्ट है ना कि आपकी बॉडी मीन्स ऐसे शेप में आ जाएगी, वो तो उसके साथ लिंक हो ही जाएगा, वो तो होगा ही आपको फ़ायदा। लेकिन इसके अलावा भी fitness के बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहला तो अगर आप, मैं एग्जांपल दूँ आपको, तो पहला ये है कि आपको fitness एक्सरसाइज आपको डिसिप्लिन सिखाती है। कैसे मैं बोलता हूँ, अगर आपने ये ठान लिया कि मैं अभी रोज़ एक्सरसाइज करूँगा, तो आप अपना वर्कआउट का शेड्यूल प्लान करोगे, राइट? लाइक मैं सो एंड सो टाइम से लेके ये टाइम तक मैं बिजी रहता हूँ डे में, तो मैं एक पर्टिकुलर टाइम मेरा सेट करूँगा जिस टाइम पे मैं रोज़ वर्कआउट करूँगा। तो इससे क्या होता है कि आपके अंदर एक डिसिप्लिन की हैबिट बिल्ड हो जाती है। तो ऐसे सोचते हो आपकी नहीं मेरा टाइम हो गया है, मतलब मुझे वर्कआउट करना है, मतलब करना ही है, राइट? तो ये आप एक डिसिप्लिन की हैबिट अपने आप में बिल्ड कर लेते हो। दूसरी बात है कि वर्कआउट आपको हार्डवर्क करना सिखाता है।
ये भी बोलता हूँ कैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपसे कोई भी एक्सरसाइज के सेट नहीं लग रहे, रिपीटेशंस नहीं लग रहे, तो आप क्या करो, आप में वो जो गिव अप वाली जो फीलिंग आती है ना वो आ जाएगी, राइट। सबके साथ होता है, ऐसी कोई वो वाली बात नहीं है, सबके साथ ऐसा होता है। तो इससे होता क्या है कि बाद में आप जब आ, ऐसे कम्प्लीटली ऐसे रिकॉग्नाइज करोगे खुद को कि नहीं मैं हार्डवर्क कर रहा हूँ, भले मैं गिव अप कर रहा हूँ, मेरी कैपेसिटी से बाहर मैं जा रहा हूँ धीरे धीरे, तो मैं हार्डवर्क कर रहा हूँ तो मेरी जो आ, मुझे रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं सामने। तो इससे आपको आपके अंदर एक हार्डवर्क की ऐसे आ, ये हैबिट बिल्ड हो जाएगी कि नहीं मैं हार्डवर्क कर रहा हूँ तो मुझे रिजल्ट्स भी मिल रहे हैं। तो इसका मतलब आ, आपको ऐसा एक बिलीफ हो जाएगा अपने आप के कि अगर मैं कुछ भी करूँ तो मैं मीन्स अगर मैं राइट वे में करूँ, हार्डवर्क करूँ तो मैं कुछ भी अचीव कर सकता हूँ। तो ये भी आपको हार्डवर्क करना ये fitness सिखाता है। और fitness एक टाइप का ना स्पिरिचुअल डिवोशन है। पता है क्यों? क्योंकि fitness आपको है ना आपके मीन्स आपकी नेगेटिव एनर्जी मीन्स आपको आपके ड्रॉबैक्स, आपकी कैपेबिलिटीज़ ये सब आपको दिखाता है, आपको खुद को खुद से ही जानने मिलता है। क्योंकि है ना बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि उन्होंने खुद तो साला कुछ किया नहीं fitness में, लेकिन ज्ञान बराबर से देंगे कि नहीं यार ऐसे होता है वैसे होता है। तो भाई एक काम करो, इतना ही खुद को मीन्स खुद को अपने बारे में इतना जानकारी है ना, तो एक बार करके देखो कुछ भी fitness में, एक तीन चार किलोमीटर दौड़ लगा के देख लो, पता चल जाएगा कौन कितना पानी में, ठीक है। तो करना कुछ नहीं है लेकिन बोलना सभी को है, ठीक है। तो ये बात है कि आपको fitness से खुद को खुद से जानना मिलेगा, ठीक है। और आपका माइंड और आपके जितने भी ऑर्गन्स हैं ना, आपके सेंसेस, वो आपस में कोऑर्डिनेट करने लगे लग जाएंगे। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि उनका प्रॉपर दिमाग का और ऑर्गन्स का कोऑर्डिनेशन होता नहीं है और बहुत सारी दिक्कतें उनकी बॉडी में जनरेट होती है, ठीक है। तो ये बहुत ही, ये जो मैंने तो ये तो एग्जांपल दिया आपको कि क्या-क्या आपको बॉडी शेप में लाने के अलावा और कौन से कौन से बेनिफिट्स होते हैं, ये मैंने आपको एग्जांपल दिए। तो अब बात करते हैं कि बहुत सारे लोग गलत इंटेंशन से मीन्स fitness को अडॉप्ट करते हैं। और पहले तो ये लोग होते हैं जो कि खुद कुछ नहीं करना है, मीन्स खुद से कुछ अंदर से इंस्पिरेशन, कुछ भी मोटिवेशन नहीं है, लेकिन मेरे दोस्त ने भैया जिम चालू किया इसलिए मैं तो करूँगा उसके साथ। मुझे खुद मीन्स खुद का बेनिफिट्स क्या होंगे खुद के लिए वो मालूम नहीं है, लेकिन मेरा दोस्त जा रहा है इसलिए मैं भी जाऊँगा उसको दिखाने के लिए, कंपेयर करने के लिए। और खुद मीन्स ऐसे आ, लोग होते हैं जो कि एकदम डिसिप्लिन होता है, जो कि जिम में जाके भी आ, खुद का जो है वर्कआउट शेड्यूल प्लान करते हैं कि नहीं मैं आज ये ये बॉडी पार्ट्स ट्रेन करूँगा, लाइक बाइसेप्स है, चेस्ट है, ट्राइसेप्स है, लेग्स है वैसे। और ये भैया पता है क्या करते हैं, मेरा दोस्त जो मारा है ना, मेरा दोस्त अगर बाइसेप्स ट्रेन कर रहा है तो मैं भी करूँगा उसके साथ। खुद तो कुछ प्लान किया नहीं है, खुद को क्या चाहिए वो मालूम नहीं है, लेकिन मेरा दोस्त जो कर रहा है वही मैं करूँगा। ये है लोग दिखाने के लिए सिर्फ। और दूसरे होते हैं जो कि इंप्रेस करने के लिए बॉडी बनाते हैं, मीन्स लड़कियां पटाने के लिए। फ्रेंकली बोल रहा हूँ, सच्ची बोल रहा हूँ। मीन्स उन लोग के लिए सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि इतनी मेहनत दूसरों को दिखाने के लिए करते हो ना, उतना खुद के लिए कर लिया होता ना भाई, तो भाई आपका मीन्स माइंड माइंड तो होता ही और बॉडी दोनों कितना डेवलप हो जाता। एक बार सोच के देखो।
और ऐसे कोई बॉडी देख के कोई आता नहीं है, ठीक है। बॉडी तो खुद के लिए करो ना यार, कि मुझे डेवलप होना है, मुझे फिट रहना है, हेल्दी लाइफ जीनी है, ज़्यादा जीना है मुझे, इसलिए मैं फिट fitness को अडॉप्ट करूँगा। वैसे कोई नहीं सोचेगा, दिखाने के लिए सब करेंगे। वो वो तो आपका इंडिविजुअल चॉइस है, वो तो मैं मेरा कंसर्न नहीं है। लेकिन मेरा मेन पॉइंट क्या है कि आपका प्राइमरी एम मीन्स आपको fitness को क्यों अडॉप्ट करना चाहिए वो आपको भी मालूम होना चाहिए कि उसके बेनिफिट्स क्या होते हैं, मुझ पे क्या असर होगी उसकी, मेरा माइंड कैसे डेवलप होगा fitness से लेके। तो ये चीज़ है। और कभी भी fitness को एज अ गोल मत समझना, क्योंकि fitness एक गोल नहीं है, वो एक जर्नी है जो आपकी थ्रू थ्रू आउट आपकी लाइफ में चलेगी। जब भी आप ऐसे बोलते हो कि नहीं मेरा गोल ही fitness है, तो आप उसको रेस्ट्रिक्ट कर डालते हो। गोल का मतलब क्या हुआ कि आपको ट्रांसफॉर्मेशन करना है छः महीने का, तीन महीने का, उसके बाद आप बंद कर देते हो कि मैं पतला हो गया, अभी बंद कर दिया fitness का। तो ये आपका गोल हो गया कि नहीं मेरा छः महीने का गोल है तो मुझे पतला होना है। बाद में क्या हुआ, बैठ गए, कुछ भी खाने लग गए चालू। तो ये आपका गोल होगा। और जर्नी क्या होती है कि आप आप खुद से डिसाइड कर लेते हो कि मैं जब तक जीऊँगा, जब तक मेरी सांसें चल रही है तब तक मैं एक्सरसाइज करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे हेल्दी लाइफ जीनी है। तो ये आपकी आपका पूरा प्रोसेस हो गया। तो उसका आपका मेन एम होना चाहिए कि मेरा जितना भी प्रोसेस है ना, वो गोल छोड़, वो गोल को छोड़ ही दो। उसका क्या रिजल्ट होएगा, आप अच्छा काम कर रहे हो, आप एक्सरसाइज कर रहे हो खुद के लिए तो अच्छा ही होगा, लेकिन आप प्रोसेस से प्रोसेस पे ध्यान दो कि अगर मेरा प्रोसेस अच्छा होगा तो ही मेरा आगे जाके फ्यूचर अच्छा होगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही था कि लास्ट में यही कहना चाहूँगा कि fitness एक डिवोशनल पाथ है और जितने भी fitness फ्रीक्स या तो जो भी कहना है आप कह सकते हो, वो सारे उनके डिवोटीज़ हैं। तो उसको डिसिप्लिन में करे, ना ही उसका मजाक बनाए। सो गाइस, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।